ghosi उपचुनाव पर मतगणना शुरू हो गया है। कांटे की टक्कर में कौन बाजी मारेगा ये तो समय बताएगा, लेकिन ghosi विधानसभा सीट के उपचुनाव परिणाम अब पूरे देश की नजर बनी हुई है। यहाँ मुख्य मुकाबला भाजपा के Dara Singh चौहान और समाजवादी पार्टी के Sudhakar Singh के बीच है। इसे इंडिया गठबंधन और एनडीए का पहला मुकाबला माना जा रहा है। पाँच सितंबर को मतदान में चार लाख से अधिक मतदाताओं में से लगभग पचास फीसदी ने मतदान किया था, जो कि बीते साल दो हज़ार बाईस में हुए विधानसभा चुनाव में छप्पन दशमलव आठ सात से छह फीसदी से अधिक था। तब सपा प्रत्याशी Dara Singh चौहान ने जीत दर्ज की थी। उपचुनाव में Dara Singh भाजपा प्रत्याशी है। ऐसे में देखना दिलचस्प होगा कि कम वोटिंग का फायदा किसे मिलता है। इसी बीच खबर है कि समाजवादी पार्टी ने लगातार बढ़त बना रखी है। सातवें राउंड के बाद सपा के Sudhakar Singh ने भाजपा प्रत्याशी Dara Singh चौहान पर भारी बढ़त बनाई हुई है। हालांकि सिर्फ सातवें राउंड में भाजपा को सपा से ज्यादा वोट मिले हैं। सातवें चरण में पहली बार Dara Singh चौहान को सपा से तेरह सौ बहत्तर मत ज्यादा हुए हैं। बता दें कि ghosi उपचुनाव की गिनती जारी है। पहले ghosi तहसील के बड़ाव ब्लॉक के मतदाताओं की गिनती हो रही है, जहां पांचवें राउंड तक भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार Dara Singh चौहान समाजवादी पार्टी के उम्मीदवार Sudhakar Singh ने पीछे रहे, जबकि दो हज़ार बाईस चुनाव में इस ब्लॉक से तेरह चक्र तक भाजपा आगे रही थी। मतगणना शुरू आती छह चरणों में आठ हजार पाँच सौ सत्तावन वोट से पीछे चल रहे भाजपा प्रत्याशी सातवें चरण में सपा प्रत्याशी से तेरह सौ बहत्तर मत आगे निकले। आपको बता दें कि ghosi उपचुनाव में सपा प्रत्याशी Sudhakar Singh को समर्थन देते हुए कांग्रेस, आप, सुहेलदेव स्वाभिमान पार्टी, कम्युनिस्ट पार्टी ने अपने प्रत्याशी नहीं उतारे थे। सपा प्रत्याशी के पक्ष में प्रचार भी इन दलों के पदाधिकारी कार्यकर्ताओं ने किया था। भाजपा प्रत्याशी के पक्ष में सुभाषपा, अपना दल, निषाद पार्टी का समर्थन रहा। इसको लेकर ghosi की जनता में काफी उत्साह देखने को मिला, लेकिन मतदान केंद्रों पर केवल आधे ही मतदाता मतदान करने पहुंचे। इससे वोटों की गणित सुलझी है। उपचुनाव में बहुजन समाज पार्टी ने अपना प्रत्याशी नहीं उतारा था, किसी के समर्थन में भी पार्टी नहीं उतरी। चुनाव के पहले बसपा की राष्ट्रीय अध्यक्ष मायावती ने नोटा दबाने की बात कही थी। ऐसे में अनुसूचित वर्ग के मतदाताओं के एक लाख वोटों को लेकर दोनों खेमों में गुणागणित होती रही। Video desk, Amar Ujala dot com.
Amar Ujala अब आपके टीवी पर भी। अपने स्मार्ट टीवी पर यूट्यूब पर सर्च करें Amar Ujala, चैनल सब्सक्राइब करें और देखें ताज़ा खबरें, वो भी एच डी क्वालिटी में। और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि हर खबर हो आपके घर। Amar Ujala, निष्पक्ष, निर्भीक, निरंतर।